दोस्तो आज आपके पास जो कुछ भी है या बहुत से ऐसी चीजे है जो देखने और सुनने में तो बहुत ही छोटी चीजी लगती है लेकिन क्या आपको पता है कि उनका असर बहुत ही परभावशाली होता है बस आपको जरुरत है अपने उन चीजों के प्रति अवेर होने क जो आपके पास है आज के इस यूडियो में मैं आपको कुछ शब्दों के बारे में कुछ ऐसे सीक्रेट्स बताने वाला हूँ जिनका उप्योग बहुत से लौ आफ एट्रेक्शन के ग्याने लोग करते हैं जब भी आपको शब्द भोलते हैं तो आपका वही शब्द धौ द्हौनी के रूप में बाहर जाती है और वही द्हौनी उर्जा के रूप में बदल जाती है जो कि आपके कौरा मंडल से होकर इस ब्रह्मान तक पहुंच जाती है और हमें ये भी पता है कि आकरसन के सिद्धान के अनुसार ये ब्रह्मान हमारे लिए लगातार काम कर रहा ह जिसका मतलब यह हुआ, कि आपके शब्द तही करते हैं, कि आपका आने वाला भविश्य, आने वाला पल कैसा होगा, इसलिए जब भी आप किशी शब्द को बार बार दोराते हैं, तो आपको उसका रिजल्ट बहुत ही इंपेक्टफुल मिलता है, क्योंकि आकरसिन के नियम क प्रभाव से जुड़ा होता है, आप जो भी शब्द इस्तमाल करते हैं, उनका महत्व और वैक्तित्व लोगों को आकरशित कर सकता है आपके शब्द आपके विचार और आपकी परतिभा को व्यक्त करते हैं या आपकी इच्छा आपकी और आकर्शित हो सकते हैं चाहे आपकी वो इच्छा किसी से भी सम्मंधित क्यों ना हो हेल्थ से, वेल्थ से या सम्रिद्धी से यहां तक तो हम यह समझ चुके हैं कि शब्दों का असर बहुत ही प्रभावशाली होता है इसलिए शब्दों के पीछे छिपी उर्जा को आपको समझना होगा कि किस तरह की शब्द आपको उप्योग करना चाहिए इसे आप शब्द कहे या मंत्र कहे आपके हर एक बातों का आपके वाइक्यों का असर देखने को आपको जरूर मिलता है अब हम आगे ये जानेंगे किसी के पीछे यह विज्ञान कैसे काम करता है आप अच्छे से जानते हैं कि हम कितना भी चाह ले हम समय को कभी भी मैनुपलेट नहीं कर सकते हैं हमें समय के अनुसार चलना होगा मतलब हम समय को नहीं बदल सकते हैं लेकिन हाँ एक चीज है जिसे हम अपने फेवर में कर सकते हैं और वो है हमारे हालात हम अपने हालातों को अपने पक्छ में कर सकते हैं ये हमारे हाथ में है मान लीजिए कि आपका कोई भी काम किसी भी व्यक्ति की वज़ा से रुका हुआ है किसी व्यक्ति की वज़ा से ही आपका वो काम नहीं बन पा रहा है तो ये आपके हाथ में है कि आप उस व्यक्ति को ही अपने फेवर में कर सकते हैं ठीक इसी तरह आपके जीवन में इसे बहुत से काम होंगे जिसे आप अपने फेवर में कर सकते हैं और उस काम को पूरा कर सकते हैं क्या आपने कभी इस तरह सोचा है कि अक्सर आपके जीवन में मुश्किले तभी आती है जब आपके आसपास की माहूल आपके फेवर में काम नहीं करता आपके आसपास की चीजे आपका वातावरन आपके विपरित काम करता है और आपके जीवन में चीजे इतनी मुश्किल हो अगर आप इस टेक्निक को अपने जीवन में इस्तिमाल करते हैं, तो वास्तों में मेरे बात मानो, आप भी अपने लाइफ में बहुत कुछ एचीव कर पाएंगे, क्योंकि ये एक प्रूवियंट टेक्निक है, जो कि बहुत से लोगों ने यूज किया है, मैं अभी आपको कुछ देगा, जो आप चाहते हैं, वास्तों में अगर दिखा जाएं, तो यूणिवर्स को ऐसी वास्तो या चीज नहीं है, जिसे कुछ महसूस नहीं होता है, सच बात तो यह है, ये यूणिवर्स हर्स में आपको देख रहा है, और इस यूणिवर्स में ही, इस ब्रमान म नहीं हमारी सभी समिश्याओं का समधान है, क्योंकि ये बात महानवी ग्यानिक निकॉला टेसला ने भी कही थी, उन्होंने कहा था, कि इस यूणिवर्स में हमारी सभी समिश्याओं का समधान है, और उसकी चाभी हमारे दिमाग के पास है, क्योंकि ये इनुवर्स हमेशा यहीं चाहता है आप अपने जीवन में आगे बढ़े क्योंकि आगे बढ़ना और ग्रो करना और परचूरता को फाना आपका जन्म सिद्ध अदिकार है आप अपने मर्जी की अपनी पसंद की लाइफ को जीए और यहीं स्रिष्टी का नियम है अगर ऐसा ना होता तो यह ब्र या कुछ शब्द बताने वाला हूँ और इसमें आपको यहीं ध्यान देना है कि इन सेंटेंस को इनवाइक्यो को आपको कब और कैसे यूज़ करना है ये पांच मंत्र इस प्रकार है पाला सबकुछ मेरे लिए अच्छे से काम कर रहा है दूसरा जो मैं चाहता हूँ वह कुछ मिल रहा है जो मैं चाहता हूँ ये जो पांच वाइक के मैंने आपको बताया ये सिर्फ वाइक के नहीं है बलकि ये एक मंत्र के रूप में आपके जीवन में काम करेगा ये बहुत ही पावरफुल और बहुत ही असरदार वाइक के है जो आपके जीवन में ऐसे ऐसे म जो इन्वाइक्यों का उप्योग करते हैं, साथी साथ मैं खुद भी इन्वाइक्यों का उप्योग करता हूँ और मुझे अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं, अब मैं अभी आपको जो बताने वाला हूँ, इसे बहुत ही ध्यान से सुनियेगा, इन्वाइक्यों को आपको कब औ शब्दों को अपने मन से अपने आप से कहाना है इससे आप इनका असर तुरंद देखेंगे इसे ठीक से समझेए आपके साथ कोई ऐसी सिती आ गई है जो आपके बिल्कुल फेवर में नहीं है और आप वहां से निकलना चाहते हैं या आपका कोई काम बिगड़ गया है जिसे आप बहुती महनत या बहुती मन से कर रहे थे और अब आप चाहते हैं कि वो किसी भी तरह से ठीक हो जाए तो वहां पर यहीं वाई के आपकी मदद कर सकता है उस वक्त आपको ये कहाना चाहिए कि मेरे लिए सब कुछ ठीक से चल रहा है मेरे जिवन में अभे की इस्तिती भी मेरे लिए बहुत अच्छे से काम कर रहा है इन शब्दों को आपको पूरे विश्वास के साथ बोलना है पूरे भरोसे के साथ बोलना है फिर आप देखेंगे कि कुछी समय में इनका असर आपको मिल जाएगा हो सके आपके सिच्वेशन्स नौरमल होने लगेगी या आप उनका ध्यान उनका कॉंसियस Mind में समय स्या पर केंदरित हो जाता है और उस वक्त जो भी बात आपके कॉंसियस मायन में जाती है वह बहुत हीzneक्टफुल होती आपकी समयस्या को कम करने के बजाए और अधिक बढ़ाने लगती है जैसे कि मैं परशान हूँ, मुझे गुसा आ रहा है यह काम क्यों नहीं हो रहा है, यह सब ठीक क्यों नहीं हो रहा है मैं इस मुसिवत से उभर क्यों नहीं पा रहा हूँ और इसी तरह बहुत से नकारात्मक वाइक के हम लोग परयोग करते हैं इसलिए आपको यह समझना होगा, कि अगर आप उन शब्दों का अपयोग करते हैं तो आपकी समयस्याएं और अतिक क्रिटिकल होने लगेगी इसलिए उन चणों का पयोग सिर्फ और सिर्फ साकारात्मक वाइक क्यों सकरे और ऐसे वाइक के जो की बहुत इंपेक्टफुल हो मैं थोड़ी देर पहले जो भी वाइक के आपको बताया वह बहुत इंपेक्टफुल वाइक के और मंत्र है जो कि आपके हालात को बिल्कुल बदल कर रख देंगे इसके पीछे का विज्ञान ये है कि आपके द्वारा कही गई हर बात ओर्जा के मैद्दम से इस ब्रह्मान तक जाती है और ये उनिवर्स आपकी हर एक बातों पर परतिकरिया करता है आप जो भी बोलते हैं उनका एक रियक्शन होता है और आपको ये समझना होगा कि उनका रियक्शन्स बिल्कुल सेम होगा जिससे कि नकरत्मक सब्दों का उप्योग करने से सिच्वेशन्स आपके फेवर में और काम ने कर पाती है इसलिए अगर आप बुरी परस्थिती में हो तो इन वाइक्शन्स को अपने आप से बोल दे यानि कि आप एक इंस्ट्रक्शन्स देते हैं तो आपके हालात आपके फेवर में बन सकते हैं और ये सारा काम आपका उचेतनमन इस ब्रह्मान से कनेक्ट करके करता है आपके जिवर में बन सकते हैं आपके हालात अच्छे होते हैं तब उस दिन आपको लगतार सकारात में परिनाम मिलते हैं और ये सुनिश्चित हो जाता है कि आपके जिवर में सबकुछ सही चल रहा है जब उस वक्त भी आप इन वाइक्यों का परियोग करते हैं तब आप अपने भीतर के वाइब्रेसंस को और अधिक इंप्रूब कर लेते हैं और आपका पॉजिटिव वाइब्रेसंस एक साकरात्मिक उर्जा बना कर इस ब्रह्मान तक जाती है जिससे कि ये ब्रह्मान आपके हालात को और अधिक अच्छे मौमेंट्स में ले आते हैं इस तरह से आप एक बुरे समय को बहुती आसानी से अच्छे समय में बदल सकते हैं ये चीज हमेशा आपको याद रखनी है कि आपके जिवन में सभी चीजे जिससे भी आप जुड़े हुए हैं जो भी आपके पास है वे सभी चीजे आपके लिए अच्छे से काम कर रही है आकरसन के नियम के साथ साथ आपको इस पर पूरी आस्था और विश्वास रखना होगा और इसलिए जब भी आपके जिवन में आपको सभलता मिलती है आप अपने आप से यह भी कह सकते हैं कि आपके जिवन में सब कुछ अच्छे से चल रहा है सब कुछ अच्छे से काम कर रहा है और इसका सबसे बड़ा benefit से ही है कि आप अपने vibrations को अपनी ओर्जा को हमेशा साकारात्मक रख सकते हैं जिससे कि आप इस ब्रह्मान से लगातार साकारात्मक ओर्जा ही आकरसित करते रहेंगे तीसरा और अंतिम तरीका है कि सुबह उठने के बाद और रात को सोने से पाले इन शब्दों को इन वैक्यों को आपको जरूर बोलना है अगर इस वक्त आप इन वैक्यों को कहते हैं तो ये आपके लिए एक मंत्र जैसा काम करेगा इन वैक्यों पर आप जितना अधिक विश्वास करेंगे उतना ही अधिक, आप अपने जिवन में उन सभी चीजों को प्राप्त करने में सक्चम हो जाते हैं जो भी आप चाहते हैं, अगर आप धन चाहते हैं तो आप मने के फिल्ड में भी एक परचूरता को अबंडन्स को पाएंगे इसलिए आप इन पांच वायक्यों को ऐसे जगह में लिख कर रख सकते हैं जहांपर आप इसे दिन में कहीं बार देख पाए ताकि जब भी आप इन वायक्यों को देखे तो देखने से आपके भीतर जो उर्जा उत्पन होगी वही उर्जा इस ब्रह्मान तक लगातार पहुँच सके जिससे कि आपका आने वाल हर इक पल आपके फेवर में काम कर सके दोस्तों वीडियो कैसे लगे कमेट जो कीजेगा और इसी तरह की वीडियो जबाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू दबाएगा धन्यवाद